Hello everyone, welcome to Krishna coaching online classes. तो हम डिस्कस कर रहे हैं Geography की क्वेश्चन सीरीज़। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 21 से। देखो क्वेश्चन क्या है, the ports located along the eastern coast of India are. तो ईस्टर्न कोस्ट वाली साइड में कौन-कौन सी पोर्ट है? जैसे कांडला, जिसके बारे में हमने बहुत बार डिस्कस किया, ये आपको पता है गुजरात में है, जो कि वेस्टर्न कोस्ट में आती है, इस वाली कोस्ट में आता है वेस्टर्न साइड में। हल्दिया एंड कोचीन, तो हल्दिया जो है वेस्ट बंगाल में है और ये ईस्ट, ईस्टर्न कोस्ट में आता है, लेकिन कोचीन जो है वो केरला में है और वो वेस्टर्न कोस्ट में आता है। ठीक है, पारादीप एंड कांडला, पारादीप भी ईस्टर्न कोस्ट, कोस्ट में है, ठीक है, उड़ीसा में है। कांडला आपको पता है गुजरात में है, ये वेस्टर्न कोस्ट में है। पारादीप एंड हल्दिया, तो पारादीप आ गया उड़ीसा में ईस्टर्न कोस्ट, कोस्ट में, और हल्दिया जो है वेस्ट बंगाल में, ये भी ईस्टर्न कोस्ट में है। तो राइट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर 4। तो पारादीप और हल्दिया जो है वो ईस्टर्न कोस्ट में आते हैं इंडिया के, ठीक है, उड़ीसा में और वेस्ट बंगाल में। ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए कि कौन-कौन से पोर्ट जो है कहाँ कहाँ पे सिचुएटेड हैं। देखो, port of the east coast of India are, कौन कौन से हैं ईस्ट वाली साइड में? कोलकाता, हल्दिया, रिवराइन पोर्ट है ये, और Paradip exports raw iron to Japan. ठीक है, तो जापान को जो रॉ आयरन एक्सपोर्ट होता है वो कहाँ से होता है? वो होता है पारादीप से। और विशाखापट्टनम, ये क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है कि इंडिया का डीपेस्ट पोर्ट कौन है, सबसे गहरा पोर्ट कौन सा है? तो राइट आंसर है इसका विशाखापट्टनम, जो आंध्र प्रदेश में है। Chennai oldest and artificial port, तो ये भी आपने याद रखना है, चेन्नई जो है सबसे पुराना और आर्टिफिशियल पोर्ट है। एन्नौर मोस्ट मॉडर्न, ठीक है, एंड तुतिकोरिन साउदर्न मोस्ट, जो कि तमिलनाडु में सिचुएटेड है। ओके, तो ये क्लियर हो गया आपको। तो आपने ये याद रखना है कौन सा सबसे पुराना, कौन सा आर्टिफिशियल, कौन डीपेस्ट। तो ये इनके बारे में अक्सर एग्जाम में वन लाइनर क्वेश्चन ये पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो, which city has the headquarters of two railway zones in India. तो देखो, हमने ये क्वेश्चन पहले भी डिस्कस किया था, हमने मुंबई के बारे में डिस्कस किया था। तो उस टाइम जो, अ, मुंबई है, इस ये इसके वेस्टर्न रेलवे का ये हेडक्वार्टर है, और सेंट्रल जोन, इन दोनों का हेडक्वार्टर जो है वो कहाँ पे है? Mumbai. Two railway zone, central zone और वेस्ट जोन का हेडक्वार्टर है मुंबई में, और न्यू दिल्ली जो है वो है नॉर्दर्न जोन का हेडक्वार्टर।
ठीक है, तो देखो Mumbai is headquarters of two railway zone. कौन कौन से हैं? Western and central zone. The Western Railway is one of the 17 zone of Indian Railways. तो क्या ये याद, याद रखना है आपने, कितने जोन है? 17 जोन है इंडिया में। And is among the busiest railway network in India. ठीक है, this central zone covers a large part of state of Maharashtra, part of north eastern Karnataka and the southern Madhya Pradesh. तो यहाँ से, यहाँ से आते हैं ये, अ, जो मुंबई, अ, हेडक्वार्टर है इनका। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which is the artificial port of India? तो जैसे हमने अभी डिस्कस किया आर्टिफिशियल पोर्ट, राइट आंसर है इसका चेन्नई। चेन्नई या मद्रास पोर्ट जिसको बोला जाता है। मैंगलोर कहाँ पे है? कर्नाटका में है। कांडला पोर्ट जो है गुजरात में है और हल्दिया जो है वेस्ट बंगाल में है। ठीक है, तो कई बार ये मैच करने के लिए आ जाते हैं, तो आपने कंफ्यूज नहीं होना है, बहुत अच्छे तरीके से मैप में चाहे इनको एक बार देख के आप अपना क्वेश्चन पक्का कर सकते हैं। देखो Chennai port is the second largest port of India, ठीक है, बिहाइंड द मुंबई पोर्ट। तो सबसे बड़ा पोर्ट जो है वो मुंबई पोर्ट है। And the largest port in the Bay of Bengal, और बे ऑफ बंगाल का सबसे लार्जेस्ट पोर्ट कौन सा है? चेन्नई। और ये एक आर्टिफिशियल पोर्ट है, ठीक है, और सबसे, अ, लार्जेस्ट है मुंबई और सबसे डीपेस्ट है Visakhapatnam. It is an artificial and all weather port with wet docks. It was a major travel port before becoming a major container port. ठीक है, तो इतना से आपके इसके बारे में याद रखना है। नेक्स्ट है how many major sea port are there in India? 6, 9, 12, 10। तो देखो इसमें से कोई भी राइट आंसर नहीं है, क्योंकि अभी जो इंडिया में है वो 13 मेजर पोर्ट है। ठीक है, तो ये आपने याद रखना है। India has a long coast line, तो ये भी आपको पता है कि इंडिया के किस स्टेट की सबसे लंबी कोस्ट लाइन है, गुजरात की, और उसके बाद जो है आंध्र प्रदेश का नंबर आता है। Spanning seven thousand five hundred one six, uh, point six kilometre, forming one of the biggest peninsulas in the world. It is serve, serviced by 13 major port. ठीक है, 12 जो है गवर्नमेंट के हैं और एक जो है वो कॉरपोरेट है। And 187 notified minor and intermediate port. The latest addition to major port is Port Blair. Latest जो था जून 2010 में, the thirteen port of the country. Port Blair कहाँ पे बना था ये? ये बना था अंडमान निकोबार में, जो अंडमान निकोबार की कैपिटल है Port Blair. Okay, next question पे चलते हैं।
Which of the following train run between New Delhi and Wagah border? Wagah border कहाँ पे है? अमृतसर में, ठीक है, पाकिस्तान के साथ। तो देखो कौन सी ट्रेन है? शताब्दी एक्सप्रेस। शताब्दी एक्सप्रेस तो वह होती है जो यहीं पे इंडिया में ही चलती है, ये शताब्दी एक्सप्रेस, ये सुपर फास्ट ट्रेन है, ठीक है। मेट्रो सिटी में चलती है कनेक्ट करने के लिए, ये मेट्रो सिटी कनेक्ट करने के लिए ये चलाई जाती है इंडिया में। थार एक्सप्रेस, ये भी इंडिया और पाकिस्तान के बीच की ट्रेन है थार एक्सप्रेस, ये भी आपने याद रखना है, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में चलती है, ठीक है। मैत्री एक्सप्रेस, ये बांग्लादेश और इंडिया के बीच में है, ढाका, कलकत्ता से ढाका के बीच में ये ट्रेन चलती है मैत्री एक्सप्रेस। और राइट आंसर है इसका समझौता एक्सप्रेस, ठीक है। तो ये भी पाकिस्तान के साथ, थार एक्सप्रेस और समझौता एक्सप्रेस, ये दोनों ट्रेनें जो हैं ये पाकिस्तान जाती हैं, ठीक है। ये वीकली ट्रेनें हैं, तो ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। ये वीकली ट्रेनें हैं और उसके बाद जो है ये पाकिस्तान के साथ हमारी सर्विस है, और जो मैत्री एक्सप्रेस है वो बांग्लादेश के साथ है, ठीक है। The Samjhauta Express is a twice weekly train, Tuesday and Friday को ये चलती है दो बार। That runs between Delhi and Attari in India, ठीक है, दिल्ली से ये स्टार्ट होती है, एंड लाहौर इन पाकिस्तान, तो दिल्ली से लाहौर ये चलती है, ये आपने याद रखना है, ठीक है। और एक बस का नाम है, उसका क्या नाम है? सदा ए सरहिंद। तो ये बस का नाम है जो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में चलती है। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the busiest rail section in respect to goods transport transportation is. तो कौन सा बिजिएस्ट रेल सेक्शन है? ये है Delhi Kolkata section, option number first इसका राइट आंसर है। दिल्ली कोलकाता वाला सेक्शन है, ये सबसे बिजिएस्ट रेल सेक्शन है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, the busiest rail section in respect to goods transport transportation के मामले में दिल्ली एंड कलकत्ता सेक्शन जो है वो सबसे बिजिएस्ट सेक्शन है। Rajiv Gandhi International Airport is situated, तो Jammu and Kashmir, New Delhi, New Delhi में है IGI Indira Gandhi international airport, और मैंगलोर या फिर हैदराबाद। राइट आंसर है इसका हैदराबाद। हैदराबाद में जो है हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट को क्या बोला जाता है? राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ठीक है। तो Rajiv Gandhi International Airport also known as Hyderabad International Airport is an international airport near Shamshabad, south of downtown Hyderabad, Andhra Pradesh. Is the second public private partnership venture of Indian airport, the first wing of the Cochin International Airport. तो पहला कौन सा था? कोचीन एयरपोर्ट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which two of the following are connected by the north south corridor. तो नॉर्थ से साउथ, ठीक है, तो ये नॉर्थ मतलब जम्मू कश्मीर से नीचे कन्याकुमारी तमिलनाडु तक। तो नॉर्थ साउथ कॉरिडोर कौन कनेक्ट करता है? ये है Srinagar and Kanyakumari. The north south corridor comprises N H one A जिसको बोला जाता है वो है Srinagar Jalandhar, N H one जो है वो Jalandhar to Delhi, N H two Delhi Agra, N H three Agra to Gwalior, N H seventy five Gwalior to Jhansi, फिर एन एच ट्वेंटी सिक्स झांसी से, अ, Lucknow, N H, अ, Lakhandan, N H seven Lakhan, Lucknow जो है नागपुर और हैदराबाद, बेंगलोर, मदुरई, कन्याकुमारी, ये एन एच सेवन है। और एन एच फोर्टी सेवन है सालेम, कोयम्बटूर एंड कोचीन, कोची। ठीक है, तो ये सारे नेशनल हाईवे के नाम है और ये कहाँ से कहाँ तक कनेक्ट करते हैं, ठीक है, जो कि नॉर्थ से साउथ कॉरिडोर बनाता है। तो देखा आपने कितने सारे ये नेशनल हाईवे इसको कनेक्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which national highway connects Delhi and Kolkata via Mathura and Varanasi. तो वो कौन सा नेशनल हाईवे है? <clears throat> तो N H four, N H two, तो देखो एन एच टू इसका राइट आंसर है। एन एच टू जो नेशनल हाईवे है वो दिल्ली एंड कलकत्ता को कनेक्ट करता है बाया मथुरा होके। ठीक है, तो national highway two commonly referred as Delhi Kolkata road is a busy Indian national highway that runs through the state of Delhi, Haryana, Uttar Pradesh, Bihar, Jharkhand, West Bengal. It constitute a major portion of historical Grand Trunk Road. ठीक है, जीटी रोड जिसको बोला जाता है, जो कि शेरशाह सूरी द्वारा बनाया गया था, along with N H ninety one and N H one in India. ठीक है, तो इनके बारे में हमने अभी डिस्कस किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which national highway is called Sher Shah Suri Marg. तो किस हाईवे को बोला जाता है शेरशाह सूरी मार्ग? तो national highway number three, first option ही इसका करेक्ट आंसर है। तो नेशनल हाईवे नंबर थ्री को बोला जाता है शेरशाह सूरी मार्ग।
ठीक है, तो नेशनल हाईवे वन या फिर N H one is a national highway is northern India that links national capital New Delhi to town to Attari in Punjab. ठीक है, near the India Pakistan border. This was a part of Grand Trunk Road of Sher Shah Suri that ran from Lahore to Bengal. Okay, build on earlier roads that existed from time immemorial. ठीक है, तो नेशनल हाईवे और जीटी रोड जो ग्रैंड ट्रंक रोड है, इसके बारे में भी आपने याद रखना है कि ये इसको पहले सबसे पहले किसने बनाया था, शेरशाह सूरी के द्वारा इसको द्वारा पूरा बनाया गया था। और अभी जो है फिर इसके ऊपर काम होके इसको अपना मॉडर्न स्वरूप प्रदान किया गया है। ठीक है, तो यहाँ से आगे अब हम नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं।